हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसे प्रश्न हैं जो 2024 के बोर्ड एग्जाम के लिए वायरल प्रश्न है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस चैप्टर का ये part -1 है। फ्रेंड्स, आप सभी को त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग से संबंधित दो पार्ट अपलोड करेंगे। part -1 में आज हम आप सभी को बहुविकल्पी के साथ साथ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करवाने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स, आपका सवाल जो है, इस सवाल को हल करने से पहले आप कुछ इसका बेसिक कंसेप्ट एवं फार्मूला बता देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको सवाल पढ़ते समय प्रत्येक सवाल में आपको मिलेगा उन्नयन कोण और अवनमन कोण लिखा मिलेगा। इसका मतलब फ्रेंड्स, आप जब तक नहीं जानेंगे आप सवाल को हल नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, उन्नयन कोण का मतलब होता है कि जब नीचे से ऊपर देखा जाता है, तो नीचे से ऊपर देखने का मतलब फ्रेंड्स ये होता है कि जैसे मान लीजिए ये आपका एक खंभा है, यहाँ पे क्या है आपका एक खंभा है। आप यहाँ पे मान लीजिए खड़े हैं, खड़े हो के इसके शीर्ष को यहाँ से ऐसे देखेंगे ना, यहाँ पे इसके शीर्ष को यहाँ से देखें और इसको मिला लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे खड़े होकर आप इसको देख रहे हैं तो यहाँ पे एक कोण बनेगा। यही कोण क्या कहलाता है फ्रेंड्स, उन्नयन कोण कहलाता है। ठीक है, उन्नयन कोण। इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखे हैं नीचे से ऊपर देखना, यानी नीचे से ऊपर देखते समय जो कोण बनता है उसे ही क्या कहते हैं, उन्नयन कोण कहते हैं। इसका मतलब समझते रहिए। फिर अगला पॉइंट फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिएगा, अवनमन कोण। देखिए फ्रेंड्स, अवनमन कोण क्या होता है कि ऊपर से नीचे देखना। तो फ्रेंड्स अब देखिए ये खंभा है, अब खंभा क्या है कि आप ऊपर बैठे हैं और यहाँ से बैठ के आप यहाँ पे किसी एक बिंदु को देख रहे हैं, यानी ऊपर से ऐसे नीचे देख रहे हैं। ठीक है, यहाँ से इसको मिला लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जब ऊपर से नीचे देखेंगे तो इसके देखिए इस भुजा के समानांतर ऐसे क्या कीजिएगा, एक रेखा खींच लीजिएगा। जब इसके समानांतर खींचेंगे तो यहाँ पे एक कोण बनेगा फ्रेंड्स। ये कोण क्या कहलाता है, अवनमन कोण कहलाता है। क्या कहलाता है, अवनमन कोण। ठीक है, देखिए ये कोण जो होता है फ्रेंड्स, इस कोण के बराबर होता है। ठीक है, ये कोण जो होता है इस कोण के बराबर होता है एकांतर कोण के नियम से। तो आप यहाँ याद रखिएगा, यदि यहाँ पे 20 अंश का कोण बनेगा तो यहाँ पे भी 20 अंश का कोण बनेगा। फ्रेंड्स ये यदि आपको ये समझ में आ गया तो चलिए अब सवाल को हल करते हैं और फिर समझाते हैं फ्रेंड्स आपको। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स आपके सामने यह सवाल है कि एक ऊर्ध्वाधर खंभे की परछाई खंभे की ऊंचाई के बराबर है सूर्य का उन्नयन कोण। देखिए फ्रेंड्स आ गया ना कि सूर्य का उन्नयन कोण आपको बताना है कि सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को जब भी आपको त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग अर्थात ऊंचाई दूरी वाले सवाल आपको लगाना है तो आपको चित्र बनाने आना चाहिए। देखिए चित्र कैसे बनाएंगे आपको बता रहे हैं। कह रहे हैं ऊर्ध्वाधर खंभा, तो ऊर्ध्वाधर खंभा मतलब ऐसे ऊर्ध्वाधर होगा।
खंभे की परछाई, मान लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे सूर्य आपका इधर है कहीं पे, ठीक है, जब यहाँ से इसकी छाया पड़ेगा तो इसका परछाई कहाँ पे बनेगा, ऐसे बनेगा कि नहीं बनेगा, ठीक है। जब ये बनेगा तो इसको सिर्फ ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे उन्नयन कोण बनने का मतलब यहाँ पे कोण बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स कोण बन रहा है तो यहाँ पे देखिए ए हो गया, बी हो गया, त्रिभुज का नाम अपने से मान लीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे कह रहा है कि खंभे की ऊंचाई है तो ऊंचाई की एच मान लीजिए, और खंभे की देखिए खंभे की परछाई और खंभे की ऊंचाई के आपस में परछाई क्या मान लेते हैं, यक्स मान लेते हैं। और कह रहा है फ्रेंड्स कि दो यक्स और एच की क्या है, यक्स जो होता है एच के बराबर, देखिए यहाँ पे लिखा है ना खंभे की परछाई यानी परछाई ये हुआ और खंभे की ऊंचाई यानी ऊंचाई ये हुआ, ये दोनों आपस में बराबर है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस बहुविकल्पी प्रश्न को लगाएंगे कैसे। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको ये लंब पता हो गया और आधार पता हो गया। फ्रेंड्स यदि आपको लंब और आधार और कर्ण के बारे में नहीं पता है तो आपको त्रिकोणमिति से संबंधित पार्ट एक से लेके छः तक अपलोड किए हैं वीडियो, उसमें आपको पूरा डिटेल में फार्मूला और सभी समझाएं। फ्रेंड्स यदि आपको फार्मूला नहीं पता है तो यहाँ पे आपको फार्मूला दिखा देते हैं, इस फार्मूला को यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स इसी फार्मूले का यहाँ पे sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा का फार्मूला प्रयोग होता है, जिसमें मैक्सिमम जो प्रयोग होता है टेन थीटा का फार्मूला यहाँ पे होता है प्रयोग। इसके अलावा फ्रेंड्स इसका टेबल आपको याद होना चाहिए, ठीक है, ये फार्मूला आपको याद रहेगा फ्रेंड्स तभी इस सवाल को आप लगा सकते हैं। यदि अभी तक नहीं याद है तो पिछली वीडियो जाके प्लेलिस्ट से आप देख लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाना है, यहाँ पे ये लंब हुआ और ये आधार हो गया, यहाँ से कौन सा फार्मूला लगेगा फ्रेंड्स, टेन वाला फार्मूला लगेगा ना। देखिए क्यों लगेगा बता रहे हैं, यदि आपका लंब और आधार पता रहता है तो टेन वाला ही फार्मूला लगता है, ठीक है। यहाँ से लिखिए टेन थीटा, टेन थीटा बराबर देखिए क्या होता है फ्रेंड्स, लंब बटा के आधार, पूरा एकदम डिटेल से हल करके फ्रेंड्स आपको बता रहे हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर टेन थीटा, यहाँ पे फ्रेंड्स लंब क्या है, एच है, आधार क्या है, यक्स है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेन थीटा बराबर यहाँ पे यक्स और एच दोनों बराबर है, तो यहाँ एच रहने दीजिए। अब यक्स के जगह पे हम आवश्यकता के अनुसार एच भी रख सकते हैं, तो एच से एच कट जाएगा और यहाँ पे होगा टेन थीटा, यहाँ पे क्या बचेगा आपका, एक बचेगा। अब फ्रेंड्स देखिए अब triconmity टेबल आपको याद होने से क्या फ़ायदा होगा, देखिए एक ये है ना आपका, तो टेन कितने अंश का मान एक होता है, तो पैंतालीस अंश का, तो यहाँ पे लिखेंगे टेन पैंतालीस, यहाँ टेन थीटा बराबर टेन पैंतालीस अंश, ठीक है। देखिए टेन से टेन आपका हट जाएगा तो यहाँ थीटा बराबर कितना हो जाएगा, पैंतालीस अंश। तो देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हुआ आपका, पैंतालीस अंश। तो देखिए इसमें सही जवाब देखिए ए वाला करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसका ट्रिक क्या है, बिना आप लगाए इसको कैसे हल कर सकते हैं, ठीक है। ट्रिक देखिए, ट्रिक इस सवाल का यह है फ्रेंड्स कि जब आपका जो परछाई रहेगा और खंभे की ऊंचाई आपस में बराबर रहेंगे फ्रेंड्स ना, हमेशा आप याद रखिएगा 45 अंश का कोण ही बनता है और ये 2022 के पेपर में सवाल आ चुका है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। ये दूसरा नंबर सवाल देखिए कैसे हल होगा।
देखिए फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का सवाल आप आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए आइए पढ़ते हैं और हल करते हैं। यदि एक यदि समतल मैदान पर एक मीनार की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की करड़ी तीन गुनी है तो सूर्य का उन्नयन कोण बताइए। देखिए 2023 के पेपर में फ्रेंड्स सवाल आ चुका है। अब इस सवाल को देखिए कैसे लगाना है कि मैदान है उसमें एक मीनार है, तो मीनार देखिए फ्रेंड्स हमेशा इस तरह लंबवत होता है। अब यहाँ पे करा एक मीनार की जो छाया है लंबाई की उसकी ऊंचाई की कितनी है, तो देखिए छाया जब भी रहेगा तब ज़मीन पर रहेगा इस तरह। अब इसको अपने मन से इस तरह स्केल से खूब मिला लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कह रहा है कि एक समतल मैदान पर एक मीनार की जो छाया है उसकी लंबाई, तो लंबाई मतलब ये है, तो लंबाई की एच मानिए और इसकी छाया यह है, तो छाया जो है उसकी ऊंचाई की कितनी गुनी है, इसकी ऊंचाई की कड़ी में तीन गुनी है, तो यहाँ पे एच गुणे कड़ी में तीन कर लीजिएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ए बी सी हो गया, ठीक है। अब फ्रेंड्स इस सवाल को लगाएंगे कैसे, तो यहाँ पे लगाइएगा टेन थीटा। टेन थीटा क्यों लग रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका लंब पता है आधार पड़ता है, तो आप हमेशा आपको टेन थीटा ही वाला फार्मूला लगा गया। और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स इसको मान लीजिएगा थीटा है, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे फार्मूला अभी बताएं कि लंब बटा के कौन सा फार्मूला लगेगा, आधार लगेगा, लंब बटा के आधार। लंब कितना है एच है, आधार कितना है एच बट एच बटा कड़ी तीन, यानी एच से एच कट गया, एक बटा कड़ी तीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे टेन थीटा लगाइए, टेन थीटा बराबर देखिए एक बटा कड़ी तीन कितना का मान होता है, तो फ्रेंड्स टेन के रूप में एक बटा कड़ी तीन का मान तीस अंश है। देखिए यहाँ पे टेन थीटा एक बटा कड़ी तीन का मान यानी तीस अंश का मान कितना होता है, एक बटा कड़ी तीन। तो यहाँ पे एक बटा कड़ी तीन के जगह पर लिखना है आपको टेन तीस अंश। देखिए टेन से टेन हर जगह थीटा बराबर कितना हो जाएगा, तीस अंश हो जाएगा। यहाँ थीटा का मान आया तीस अंश। अब ऑप्शन देखिए कौन सा सही होगा, तो सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए 2023 के पेपर में सवाल आ चुका है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल ध्यान से पढ़िएगा और देखिएगा ये भी 2023 के पेपर में आ गया है ना। अब इस सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, आप आसानी से सवाल को लगा लेंगे। क्या है कि चित्र में बिंदु ओ का बिंदु ए तथा पी से देखने पर अवनमन कोण। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा क्या है, अवनमन कोण। अवनमन कोण का मतलब होता है कि आप इसके यहाँ शीर्ष पे बैठे हैं ना, यहाँ पे बैठ के देख रहे हैं, और ये मान लीजिए आपका ए है और ये क्या है फ्रेंड्स पी है, ठीक है। यहाँ पे नाम नहीं लिखे थे, ए और पी है, तो ए और पी से पूछ रहा है अवनमन कोण क्या होगा। अब फ्रेंड्स अवनमन कोण जब भी आपको बताना होगा तो फ्रेंड्स पहले इसकी रेखा के समानांतर आप ऐसे एक रेखा खींच लीजिएगा, ठीक है, दोनों को आपस में ऐसे मिला लीजिएगा। फ्रेंड्स अभी बताएं कि जो यहाँ पे कोण बनेगा फ्रेंड्स वही कोण यहाँ पे बनता है। तो देखिए यहाँ पे कितना है पैंतालीस है, तो यहाँ पे कितना बनेगा पैंतालीस अंश का कोण बनेगा। तो ये क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, देखिए पैंतालीस अंश का यहाँ पे कोण बन गया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितने अंश का कोण बना, तो पैंतालीस अंश का, एक तो पता चल गया। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पूछ रहा है कितने अंश का कोण बनेगा, तो अवनमन कोण का मतलब होता है कि यहाँ पे कितने अंश का कोण बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे बताना है आपको। तो देखिए फ्रेंड्स ये साठ बन रहा है, तो ये देखिए पूरा मिला के आपका कितना होता है, नब्बे होता है ना, पूरा कोण ये मिलाएंगे तो नब्बे अंश का होगा। तो आप क्या कीजिएगा, नब्बे में से साठ घटा के बताइएगा ना, नब्बे में से क्या करेंगे, साठ घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तीस अंश। इसका मतलब यहाँ पे जो कोण बनेगा कितने अंश का कोण बनेगा, तीस अंश का कोण बनेगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका अवनमन कोण कितना आया, पैंतालीस अंश और तीस अंश, तो कितना आंसर हो जाएगा, पैंतालीस और तीस। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीका से इस सवाल को लगाना था फ्रेंड्स, इसीलिए आपको स्टार्टिंग में अवनमन कोण और उन्नयन कोण का अर्थ पहले बता चुके हैं। अब चलिए फ्रेंड्स चौथे नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका आपके सामने चौथा नंबर का देखिए सवाल है, इसको कैसे आप हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स आपका चौथा नंबर का सवाल है कि एक झंडे के लट्ठे के पाद से 50 मीटर की दूरी पर एक बिंदु ए है, यदि कोण पी ए बी बराबर साठ अंश तो झंडे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे झंडे की ऊंचाई ज्ञात कर करना है, तो फ्रेंड्स देखिए झंडा कैसे एकदम खड़ा रहता है इस तरह, ठीक है। हमेशा आपको लंबवत ही बनाना है, चाहे खंभा का है, मीनार का है, ठीक है, आपको लंबवत ही बनाना है। अब यहाँ पे कह रहा है कि एक झंडे के लट्ठे के पाद से, पाद मतलब होता है इसका आधार से 50 मीटर की दूरी पर, तो यहाँ पे मान लीजिए इधर आएंगे तो ये मान लीजिए आपका 50 मीटर हो गया, 50 मीटर कह रहा पचास मीटर की दूरी पर एक बिंदु ए है, क्या है, ए है। अब कह रहा है पी ए बी साठ अंश, तो आप जब यहाँ पे बना लेंगे तो इसको आप हमेशा स्केल से ऐसे मिला लीजिएगा, मिल गया। जब यहाँ पे मिलाएंगे तो कितने अंश का कोण बन रहा है, तो कितने अंश का बन रहा है, साठ अंश का। तो कह रहा है झंडे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो हम झंडे की ऊंचाई को क्या मान ले रहे हैं फ्रेंड्स, एच। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका आधार है और यहाँ पे क्या है, ऊंचाई, तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे, तो चलिए यहाँ पे फार्मूला लगा लेते हैं। हो जाएगा आपका टेन थीटा लंब बटा के आधार, ठीक है। देखिए लंब कितना आपका एच है, आधार कितना है पचास है, और यहाँ पर टेन लिख लीजिए, टेन थीटा का मान कितना दिया है साठ है तो साठ। अब फ्रेंड्स टेन साठ अंश का मान आपको पता होना चाहिए कितना होता है, तो फ्रेंड्स टेन साठ अंश का मान होता है करड़ी में तीन एच बटा के पचास। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, इसका यहाँ पर करेंगे तो पचास करड़ी में तीन एच हो जाएगा। एच का मान कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, पचास करड़ी में तीन मीटर होगा। अब चलिए फ्रेंड्स ऑप्शन को देखते हैं, तो ऑप्शन जब ध्यान से देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे पचास कड़ी में तीन या पचास कड़ी में दो है, तो आपका आया कितना आंसर पचास कड़ी में तीन, तो कौन सा सही जवाब होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स इस सवाल को आपको लगाना है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका पांचवा नंबर का सवाल है। अब यहाँ से दीर्घ उत्तरी प्रश्न स्टार्ट होता है। आपको फ्रेंड्स देखिए प्रत्येक प्रश्न को हम डिटेल में बताएंगे, किसी प्रकार के प्रश्न में डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दिया कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स।
अब देखिए इस सवाल में करना क्या है कि एक मीनार की ऊंचाई 20 मीटर है, ज़मीन पर बनने वाली इसकी छाया की लंबाई 20 कड़ी में 3 मीटर है, सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स ये प्रश्न 2022 2019 में रिपीट हो चुका है, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आपको जब भी आपको ऊंचाई दूरी से संबंधित इस प्रकार के सवाल लगाना है तो आपको चित्र बनाने आना चाहिए कि आप चित्र जब तक नहीं बनाएंगे तब तक प्रश्न को हल नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस सवाल को हल करने के लिए पहले यहाँ पे लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद आपको सबसे पहले इसका चित्र बनाने का प्रयास कीजिएगा। देखिए कह एक मीनार की ऊंचाई, जब मीनार कहेगा फ्रेंड्स इस तरह लंबवत होगा, मीनार कहेगा जैसे ही मीनार का नाम लिया लंबवत इस तरह बना लीजिए। कह रहे एक मीनार की ऊंचाई 20 मीटर है, तो यानी 20 मीटर ये क्या होगा, मीनार की ऊंचाई हो गया। जमीन पर बनने वाली इसकी छाया, छाया जब भी बनेगा तो फ्रेंड्स ऐसे बनेगा। और कह रहा कि जमीन पर बनने वाली इसकी छाया की लंबाई कितना, 20 कड़ी में तीन, ये छाया है ये कितना है, 20 कड़ी में तीन हो जाएगा, मीटर है, यहाँ पे मीटर है तो मीटर लिख लीजिए। अब कह रहा है सूर्य का उन्नयन कोण, तो जब भी उन्नयन कोण या अवनमन कोण कहेगा फ्रेंड्स तो पहले आप इसको ऐसे मिला लीजिएगा ना, तो इससे मिलाएंगे तो आपको क्या बनेगा, एक समकोण त्रिभुज बन जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए उन्नयन कोण कह रहा है तो उन्नयन कोण का मतलब यहाँ से नीचे से ऊपर देख रहे हैं तो यहाँ पर थीटा मान लीजिए कि उन्नयन कोण क्या थीटा है। अब इसका नाम दे दिया अपने मन से फ्रेंड्स ए बी सी लिख दिया नाम। अब फ्रेंड्स देखिए इतना करने के बाद आपको करना क्या है, तो आपको फ्रेंड्स देखिए आपका ये लंब है और ये आधार होगा, तो कौन सा फार्मूला लगेगा, टेन वाला लगेगा। यहाँ लगाइए और टेन थीटा लिखिएगा। देखिए जैसे बता रहे फ्रेंड्स उसी तरह आपको हल करना है, टेन थीटा बराबर। अब यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, लंब बटा के आधार होगा, लंब बटा के आधार होगा। अब देखिए फ्रेंड्स लंब क्या है, ए बी है ना, तो ए बी से दिखाइएगा, और आधार क्या है, बी सी है तो बी सी से दिखा लीजिएगा। टेन थीटा ज्ञात करना है, थीटा रहने दीजिए। ए बी का मान कितना है फ्रेंड्स, ए बी बीस है तो बीस कर लीजिए। बी सी कितना है, बीस कड़ी में तीन है तो बीस कड़ी में तीन कर लीजिए। यहाँ पे हो जाएगा टेन थीटा बराबर बीस से बीस कटेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बटा कड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि एक बटा कड़ी तीन किसका मान होता है, तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं इसके पहले का टेन थीटा एक बटा कड़ी तीन जो मान होता है आपका किसका होता है, तो टेन तीस अंश का होता है। किसका होता है फ्रेंड्स, टेन तीस अंश का। दोनों पक्षों में टेन टेन बराबर है तो ये टेन हट जाएगा तो आपका थीटा बराबर कितना हो जाएगा, तीस अंश हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इतना आने के बाद आपको आंसर कैसे लिखना है ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा आंसर, यहाँ पे आंसर लिखने के बाद देखिए कह रहे सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए लिखिएगा सूर्य का उन्नयन कोण बराबर थीटा बराबर कितना है, तीस अंश। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप सूर्य बना भी सकते हैं, नहीं भी बनाएंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। लेकिन देखिए आपको बना देते हैं। देखिए फ्रेंड्स सूर्य मान लीजिए इधर बनाते हैं आप, ठीक है, इधर सूर्य बनाते हैं, इससे क्या होगा, इस पर प्रकाश पड़ता है तभी इसका छाया बनता है, सूर्य बना लेंगे, यानी कि यहाँ से आपको इसके सूर्य को देख रहे हैं, ठीक है। तो सूर्य का उन्नयन कोण कितना हो जाएगा, तीस अंश का कोण बन जाएगा। समझ में आ गया ना। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स छठवां नंबर का सवाल है, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। जब भी फ्रेंड्स इस प्रकार से सवाल आपको मिले, बार बार बता रहे हैं कि आप इसका चित्र बनाना पहले सबसे पहले सीखिए कि चित्र कैसे बनाया जाता है। चित्र बनाना आ गया तो आप सवाल आसानी से हल कर लेंगे। देखिए सवाल क्या है कि एक मीनार की चोटी का उन्नयन कोण उस मीनार के आधार से क्षैतिज तल पर 40 मीटर दूरी पर स्थित बिंदु से देखने पर 45 अंश है। यहाँ पे फ्रेंड्स लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए सवाल का क्या रहा है, एक मीनार, देखिए मीनार का नाम लिया ना, मीनार जब भी कहेगा तो ऐसे आप खड़ा पाई खींच लीजिएगा। एक मीनार की चोटी का उन्नयन कोण, अब उन्नयन कोण का मतलब हो गया कि आप कहीं पे यहाँ पे खड़े होंगे, मतलब नीचे होंगे। उन्नयन कोण जो है उस मीनार के आधार से क्षैतिज तल पर, क्षैतिज मतलब होता है ये रेखा इस तरह जाता है ना तो ये क्षैतिज कहलाता है। तो इसको यहाँ पे जहाँ पे है तो इसको आप इस तरह मिला लीजिएगा, क्षैतिज तल पर 40 मीटर की दूरी पर, यानी कि ये जो है 40 मीटर की दूरी पर, कितना दूरी है, 40 मीटर है। 40 मीटर की दूरी पर स्थित बिंदु से, यानी यहाँ पे स्थित बिंदु से कितने अंश का कोण बना रहा है, 45 अंश। जैसे ही कोण का नाम लिया तो इसको आप ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है, मिल गया। यानी कि यहाँ पे जो बन रहा है आपका थीटा कोण मान लीजिए बन रहा है। अब इसका नाम लिख लीजिए ए बी सी, ठीक है, त्रिभुज का नाम अपने से लिखना रहता है, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पूछ क्या रहा है, एक मीनार की चोटी का उन्नयन कोण, आप उन्नयन कोण यानी चोटी कितनी, मतलब ये जो है मीनार जो है, मीनार की ऊंचाई आपसे पूछ रहा है सवाल में। देखिए इसमें लिखा नहीं है लेकिन आपको ये पता है, आधार पता हो गया, तो क्या हो जाएगा, ये मीनार की ऊंचाई ये पूछेगा। यहाँ पे ऊंचाई को मान लेते हैं कि एच मीटर, क्या मान लिए, एच मीटर। देखिए फ्रेंड्स मानने के बाद यहाँ पे उस शब्द को थोड़ा सा लिख लीजिएगा, क्या लिखेंगे यहाँ पे, मीनार की ऊंचाई, माना मीनार, मीनार की ऊंचाई बराबर एच मीटर, इस तरह मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स जब इस तरह मान लिए हैं तो आप इस त्रिभुज का नाम लिख दीजिए। देखिए कैसे हल करेंगे, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। आप त्रिभुज ए बी सी लिखे, इसमें देखिए आपका लंब पता है, आधार पता है, तो ये कौन सा फार्मूला लगाएंगे, टेन फार्मूला होगा लंब आधार होगा लंब क्या है आपका, ए बी है तो ए बी कर लीजिए, आधार क्या है, बी सी है तो बी सी कर लीजिए। देखिए यहाँ पे टेन थीटा, देखिए थीटा का मान फ्रेंड्स कितना दिया, पैंतालीस अंश। चलिए यहाँ पे दिखा देते हैं कि थीटा का मान आपका पैंतालीस अंश, यानी जहाँ पर थीटा लिखा रहेगा वहाँ पे कितना लिखना है आपको पैंतालीस अंश। यहाँ पर टेन टी टेन थीटा बराबर ए बी का मान कितना है आपका, तो ए बी का मान देखें एच है, बी सी का मान कितना है फ्रेंड्स चालीस है तो चालीस कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए टेन थीटा का मान कितना है पैंतालीस, तो यहाँ पैंतालीस कर लीजिए, बराबर एच बटा के चालीस कर लीजिए। अब फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, तो टेन पैंतालीस का मान होता है फ्रेंड्स एक, और यहाँ पे होता है एच बटा के चालीस। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, इस चालीस का एक में गुणा करेंगे तो चालीस होगा, यहाँ पे एच हो जाएगा, ठीक है। यहाँ एच बराबर आ गया आपका, देखिए इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एच बराबर चालीस मीटर, ठीक है। इस तरह से कोष्टक में घेर लीजिएगा और घेरने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है, यहाँ पे आप लिखिएगा आंसर, क्या लिखेंगे, यहाँ पे आंसर डालिएगा। आंसर लिखने के बाद देखिए क्या लिखना है, क्या माना थी मीनार की ऊंचाई ना, यहाँ पे लिख लीजिए मीनार, मीनार की ऊंचाई, ऊंचाई एच बराबर चालीस मीटर, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। जैसे फ्रेंड्स बता रहे हैं उसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में इस तरह आप हल करेंगे तो आपको यदि ये चार नंबर में आता है या तीन नंबर में आता है तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिलने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स सातवां नंबर का सवाल है। फ्रेंड्स यदि आपके बोर्ड के एग्जाम में ये सवाल देता है तो कम से कम छः नंबर का देगा ना, इससे कम नहीं देगा, ठीक है। देखिए इस सवाल को ध्यान से सीखिए, आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स जब भी आपको सवाल मिलेगा तो आपको हमेशा क्या लिखना है, हल लिखना है। हल लिखने के बाद देखिए कैसे हल करेंगे। अब देखिए करें क्षैतिज तल पर स्थित बिंदु से उसी तल पर खड़े एक ऊर्ध्वाधर मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस अंश है, ठीक है। मीनार की ओर 40 मीटर चलने पर उन्नयन कोण 60 अंश हो जाता है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड जब भी आपका मीनार का है तो आप ऐसे बना लीजिए, बना लिए। अब देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि क्षैतिज तल पर स्थित बिंदु से, यानी क्षैतिज तल है, क्षैतिज का मतलब यहाँ पे कहीं भी मान सकता है आप, इधर मान लीजिए बिंदु या इधर मान लीजिए, आपको देखिए यहाँ पे मान लेते हैं, चलिए कि क्षैतिज तल पे एक बिंदु क्या है, ये है, ठीक है, मान लीजिए। कहा गया क्षैतिज तल पर स्थित बिंदु से उसी तल पर खड़े एक ऊर्ध्वाधर मीनार, यानी उसी तल पर ये ऊर्ध्वाधर मीनार है, मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण, शीर्ष का उन्नयन कोण, देखिए यहाँ शब्द पकड़िए, उन्नयन कोण का मतलब होता है कि नीचे से ऊपर देख रहे हैं, तो इसको आप ऐसे मिला लीजिएगा, मिला लिए और मिलाने के बाद फ्रेंड्स क्या कीजिएगा, इसको ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है, मिल गया। अब यहाँ पे कोण कितने अंश का उन्नयन कोण बन रहा है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बन रहा है आपका तीस अंश का, तीस अंश है। अब कर रहा है मीनार की ओर, यानी यहाँ पे खड़े थे तो आपने देखा शीर्ष को तीस अंश का कोण बना। अब क्या करें कि मीनार की ओर जा रहा है, देखिए यहाँ पे लिखा है मीनार की ओर, तो यहाँ से आप किधर जाएंगे, मीनार की ओर। तो मान लीजिए यहाँ पे आप आ गए, जब यहाँ पे आ रहे थे फ्रेंड्स कितना मीटर चले आप, चालीस मीटर। कितना चले आप, चालीस मीटर चलने पर उन्नयन कोण कितने अंश का हो जा रहा है, साठ अंश का। साठ अंश का उन्नयन होता है, इसको आप ऐसे मिला लीजिए और यहाँ पे कितने अंश का कोण बन जाएगा, साठ अंश का बन जाएगा। तो मीनार की ऊंचाई का रहा है, तो मीनार की ऊंचाई को एच मान लीजिएगा। अब ये शेष स्थान जो फ्रेंड्स बच रहा है, यहाँ पे आप यक्स वाई कोई अक्षर मान लीजिएगा। अब फ्रेंड्स देखिए इसका नाम दे दीजिए अपने मन से, देखिए ए बी सी डी, इसका नाम दे दीजिए। नाम देने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अब यहाँ पे जो चीज़ आप फ्रेंड्स अपने मन से लिखे हैं उसको मान लीजिएगा। देखिए कैसे मानेंगे, यहाँ पे लिखेंगे माना, स्टेप बाय स्टेप सीखिए फ्रेंड्स, इसलिए कि ये छः नंबर का बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। माना क्या पूछा है, मीनार की ऊंचाई ना, तो यहाँ पे लिखिएगा मीनार की, मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई एच मीटर, ठीक है, मीनार की ऊंचाई एच मीटर हो गया। अब यहाँ पे देखिए बी सी बराबर क्या माने हैं, बी सी बराबर यक्स मीटर मान लीजिए, बी सी बराबर यक्स मीटर है और ए बी बराबर कितना है फ्रेंड्स, ए बी बराबर है चालीस मीटर, ठीक है। इतना लिखने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स आपको इस सवाल को हल कैसे करना है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे दो त्रिभुज बन रहा है, देखिए एक बना है ए सी डी बना है, दूसरा त्रिभुज बी सी डी, ठीक है, दो त्रिभुज। और हमेशा एक चीज़ देखिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, ये जो सवाल लगता है आपका समकोण त्रिभुज में ही लगता है, ये ध्यान दीजिएगा, हमेशा समकोण त्रिभुज ही बनना चाहिए, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स आप इस सवाल को देखिए, आपको हल करके बताते हैं। पहले इस त्रिभुज का नाम लिखते हैं, चलिए यहाँ पे देखिए लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे कि त्रिभुज क्या नाम है, बी सी डी है ना, तो बी सी डी में जब बी सी डी में फ्रेंड्स आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखिए एक लंब पता है और एक क्या पता है, आधार पता है। जब लंब और आधार पता रहता है तो अभी फ्रेंड्स बार बार आपको बताते चले आ रहे हैं कि जब लंब और आधार पता रहेगा तो वहाँ पे कौन सा फार्मूला आपको लगाना है, तो वहाँ पे लगाना है टेन थीटा। कौन सा फार्मूला, चलिए यहाँ पे लगाते हैं टेन, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ क्या लिखेंगे आप, चलिए यहाँ पे क्या लिख लेते हैं, थीटा बना लेते हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जब थीटा लिखेंगे तो यहाँ पे आप थीटा मान लीजिएगा, थीटा बराबर क्या है, साठ अंश है, थीटा बराबर साठ अंश। तो यहाँ पे थीटा बराबर, अब क्या है फ्रेंड्स, ये क्या है आपका लंब है ना, लंब क्या है, यहाँ पे लिखिए फार्मूला लंब अपान आधार, देखिए फ्रेंड्स लंब कितना दिया है, एच है, एच क्या बी डी सी डी है ना, तो यहाँ पे सी डी पर अक्षर लिखिएगा जरूर, सी डी है और क्या है यहाँ पे आधार बी सी है, ठीक। अब टेन देखिए, अब यहाँ पे मान रखिए, ठीक है, यहाँ पे आप मान रखिए टेन थीटा का मान कितना है साठ है तो साठ रख लीजिए बराबर, सी डी का मान क्या है एच है तो एच कर लीजिए, बी सी का मान कितना है यक्स है तो यक्स कर लीजिए। अब देखिए इसको हल करते हैं, टेन साठ अंश का मान फ्रेंड्स देखिए कितना होता है, करड़ी में तीन होता है, एच बटा की यक्स हो गया। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, देखिए फ्रेंड्स इसका यहाँ पे करेंगे तो कितना हो जाएगा, यक्स करड़ी में तीन बराबर एच हो जाएगा। यहाँ से फ्रेंड्स क्या करते हैं कि यक्स का मान निकाल लेते हैं, तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा एच और करड़ी तीन को पक्षांतर करेंगे तो करड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका अभी यक्स का मान आया, इसको आप इस तरह बोर्ड के एग्जाम में इसे घेर लीजिएगा, ठीक है। घेरने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स अगला स्टेप में क्या करना है, अब किस त्रिभुज में आपको चलना है, यह त्रिभुज तो आपका हो गया, अब इस बड़े वाले त्रिभुज में चलिएगा ए सी डी में चलिएगा। तो पहले यहाँ पे लिखिएगा फ्रेंड्स किस त्रिभुज में आपको चलना है, तो यहाँ पे देखिए लिखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखिएगा आप त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी में जब ए सी डी लिखेंगे आप फ्रेंड्स, देखिए अब क्या करना है अगला स्टेप में, आप जब इस त्रिभुज में चल रहे हैं देखिए पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक देखेंगे आपका क्या है आधार है या क्या है लंब है, इसका मतलब यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा आपका टेन वाला ही लगेगा। तो यहाँ पे लिखिएगा टेन, यहाँ पे देखिए कोण के रूप में क्या है ए है तो ए लिख लीजिए, या थीटा लिख सकते हैं, कोई चीज़ लिख लीजिए, बस फ्रेंड्स वो डिनोट होना चाहिए क्या लिख रहे हैं आप। जैसे यहाँ थीटा है तो थीटा लिख सकते हैं, ए है तो ए दिखा दिया आप। यहाँ पर क्या फार्मूला है लंब बटा के आधार है, क्या है लंब बटा का फार्मूला आपका आधार ही है। यहाँ लंब क्या है फ्रेंड्स, लंब आपका सी डी है तो सी डी नाम दीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स आधार क्या है, तो आधार है ए सी है, पूरा ए सी है ना, तो यहाँ पे ए सी लिखिएगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करते हैं यहाँ पे कि टेन ए बराबर, देखिए फ्रेंड्स ये सी डी है तो सी डी रहने दीजिए, ए सी को आप क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ए सी है तो इसको लिख सकते हैं A B plus B C, क्या लिख सकते हैं A B plus B C. अब यहाँ पे मान रख लीजिए टेन ए का मान कितना है तीस अंश, तो यहाँ पे तीस अंश रखिए। सी डी का मान क्या है एच है तो एच कर लीजिए। ए बी का मान कितना है चालीस है तो चालीस कीजिए, प्लस बी सी का मान कितना है यक्स है तो यक्स कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स टेन तीस अंश का मान होता कितना है, यहाँ पर रख लीजिए सभी मान। अब इसको हल करते हैं, देखिए टेन तीस अंश का मान फ्रेंड्स देखेंगे तो एक बटा के रूट तीन होता है, यहाँ पर हुआ एच बटा के चालीस प्लस एक्स। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, इसका यहाँ पे करेंगे तो कितना होगा चालीस प्लस एक्स हो जाएगा, एच के कड़ी तीन में गुणा करेंगे तो एच कड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए चालीस हुआ प्लस यक्स के जगह पे कितना रख सकते हैं, यक्स के जगह पे एच बटा के कड़ी में तीन रख सकते हैं, तो यहाँ पर रखिए यक्स के जगह पे एच बटा के कड़ी में तीन, ठीक है। यहाँ पर हो गया एच कड़ी में तीन, ठीक है। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स अब इसी को आपको हल करना है, जितना जल्दी हल कर लेंगे उतना जल्दी आपका सवाल हल हो जाएगा।
तो अब फ्रेंड्स देखिए क्या करते हैं, अक्षर वाला को एक साइड कीजिए, तो इसका मतलब यहाँ पे कितना होगा चालीस, और ये पक्षांतर होगा, तो एच कड़ी में तीन तो पहले से इसको पक्षांतर करेंगे तो माइनस एच बटा कड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक है। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए चालीस बराबर ये क्या करेंगे, इसको हल कीजिए। देखिए इसका यहाँ पे गुणा करेंगे तो कड़ी तीन कड़ी तीन का गुणा करेंगे तो तीन हो जाता है, तीन का एच में होगा तीन एच माइनस एच बटा के कड़ी में तीन, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे लिखिएगा चालीस, तीन एच में से एच घटाएंगे तो कितना होगा दो एच हो जाएगा, और बटा के कितना हो जाएगा करड़ी में तीन हो जाएगा। अब तिर्यक गुणा कर लीजिए, या देखिए फ्रेंड्स कैसे करते हैं, चालीस गुणे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या दो बटा कड़ी तीन है, इसको पक्षांतर करेंगे आप दो बटा के कड़ी तीन को, तो इधर आता है तो क्या हो जाएगा भिन्न पलट जाएगा, यानी कड़ी में तीन बटा के दो हो जाता है, ये हो जाएगा आपका एच, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स दो से क्या हो रहा है, दो एक दो, ये कट रहा है आपका कितने बार में, बीस बार में, ये हो जाएगा बीस करोड़ में तीन मीटर। क्या होगा, एच का मान आया बीस करोड़ में तीन मीटर। फिर देखिए इतना तो आ गया। अब आपको आंसर कैसे लिखना है, देखिए पहले सवाल को एक बार देख लीजिए कि क्या माने थे आप, माने थे मीनार की ऊंचाई, और मीनार की ऊंचाई यानी एच का मान आ चुका है। जब एच का मान आया है आपका तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आंसर में, यहाँ पे आंसर में लिखिएगा आप मीनार की ऊंचाई, क्या लिखेंगे, मीनार की ऊंचाई एच बराबर आया है बीस करोड़ में तीन मीटर, ठीक है। सवाल समझ में आया। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट सात क्वेश्चन आपको कराए हैं, कितना कराए हैं, सात क्वेश्चन कराए हैं, जिसमें बहुविकल्पी और दीर्घ उत्तरी प्रश्न दोनों थे। फ्रेंड्स आपको कुछ समय के बाद part-2 इसका अपलोड कर देंगे, जो इसका लास्ट पार्ट होगा ना, इसका क्या होगा, लास्ट पार्ट होगा। फ्रेंड्स देखिए इसमें आपको क्या करेंगे, जितने भी दीर्घ उत्तरी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और जो 2024 में आने वाला सवाल है उसी सवालों को आपको हल कराएंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें, ठीक है।